स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। आज हम करेंगे कक्षा 11 में विषय हिंदी अनिवार्य का गृह कार्य अध्याय है राम नरेश त्रिपाठी पथिक, भाग दो। पहला प्रश्न है, संसार को कौन और कब ढक लेता है? संसार को अंधेरा अर्धरात्रि में पूरी तरह ढक लेता है। प्रश्न नंबर दो है, मृदु गति से कौन आता है? मृदु गति से सूर्य आता है। प्रश्न नंबर तीन है, चंद्रमा कब हंसने लगा? रात्रि की समाप्ति पर सूर्य छिप छिप कर आकाश गंगा के सौंदर्य को पाना, सौंदर्य का पान कर रहा है। इसी सूर्य के आगमन से आकाश में चंद्रमा भी विमुग्ध होकर हंसने लगता है। प्रश्न नंबर चार है, कवि का आत्म प्रलय कब होता है? कवि कहता है कि प्रकृति में चल रहे प्रेम लीला अर्थात सूर्योदय से पूर्व आकाश गंगा के तारों का जगमनाना, जगमगाना, चंद्रमा का हंसना, वृक्षों का सजना, पक्षियों और पक्षियों का चहकना और फूलों का महकना को देखकर मेघ भी प्रेम से उन्मादित हो जाते हैं और उनसे रहा नहीं जाता है। वह अपने प्रेमोन्माद को प्रकट करने के लिए वनों, उपवनों, पहाड़ों, पर्वतीय समतल धरती एवं कुंजों पर बरस पड़ते हैं। इस प्रेम लीला के दृश्य को देखकर स्वयं कवि भी भाव विभोर हो जाता है और उसकी आंखों से अश्रुधारा प्रवाहित होने लगती है। प्रश्न नंबर पाँच है, कवि ने किस राज्य को सर्वाधिक सुंदर कहा है? कवि ने प्राकृतिक प्रेम के राज्य को सर्वाधिक सुंदर कहा है। इस प्रकार था हमारा कक्षा ग्यारह का हिंदी अनिवार्य का गृह कार्य। जुड़ रहे चैनल के साथ, धन्यवाद।